आप सब का स्वागत है आज हम बनाएंगे बीना दूद बीना मावई के बेशन और नारेल की बरफी ये खाने में बहुत टेस्टी होते हैं आप जरूर इसे ट्राइ करना आए देखते हैं ये किस तरीके से बनाया जाता है कड़ाई देखें मैंने गैस पर रख दी हूँ अभी हम इसमें दालेंगे तीन बड़े चमज गी अभी हम इसमें दालेंगे देड़ सो गिराम बेशन बेशन को हमें धीमी आज पर भुनना है बेशन को मैंने 6-7 मिनिट भुन चुकी हूँ अभी हम इसमें दालेंगे आधा चमज हिलाइची पाउडर और इसे हम 15-20 मिनिट के लिए और भुनेंगे हाथ हमें बिल्कुल भी रोपना नहीं है चमज से से हिलाते ही रहना ताकि चारो तरब से हमारा बेशन अच्छे से लाल हो जाए देखे बेशन को मैंने अच्छे से 25 मिनिट के लिए भूलनी हूँ बारिक गैस पे अभी हम इसमें दालेंगे एक गिलास पानी और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे अच्छे से मिक्स करने के बाद में अभी हम इसमें दालेंगे थोड़ा सा ओरेंज कलर पानी में घुल कर हम इसमें दाल देंगे और इसको भी अच्छे से मिक्स करेंगे कलर अच्छे से मिक्स होने के बाद अभी हम इसमें डालेंगे 100 गिराम शक्कर अभी हम इसमें डालेंगे नारेल यह मैंने आधा वाटी सुखा नारेल को खिसकर ले ली है और इन सारी चीज़ को हम अच्छे से मिक्स करेंगे कि अभी हम इसमें डालेंगे बारी कटे वे बादाम है कर दालेंगे बारी कटे वे काजु के औरहां मिक्स करना है और पांच मिनुट तक के हमें ऐसे ही पकाना है अभी देखे यह अच्छे से पक चुका है शक्कर हमारी अच्छी से घुल चुकी है अभी हम गैस को बन कर देंगे देखे मैंने इसे एक चुकन डब्बल ली हूँ उसके अंदर मैंने घी लगा कर ले ली हूँ चारो तरफ से अभी हम इसके अंदर बेसन को डाल देंगे और इसको अच्छे से सेट कर देंगे इसको देखे मैंने चारो तरफ से अच्छे से सेट कर दी हूँ अभी हम इसके अपर बारी कटे वे बादाम डालेंगे और इसे हल्क के हातों से इसे से दबा देंगे देखे इसके पर मैंने सिल्वर पेपर भी लगा दी हूँ अभी हम आदे घंटे के लिए इसे ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि अच्छे से से सेट हो जाए देखे बेसन की बरफी सेट हो चुकी है अभी हम इसे कट करेंगे माशालला देखे हमारी बेसन की बरफी कितनी अच्छी बनी है वीडियो पसंद आए तो शेर कीजे लाइक कीजे सब्सक्राइब कीजे और कमेंट में जरूर बताना बेसन की बरफी कैसे बनी अल्ला हाफीज अल्ला हाफीज